हाथ नमस्कार प्यरसातियों डीजे सर क्लासेज के ओनलाइन प्लेटफॉर्म पर आपका श्वागत है विनंदन है प्यरसातियों हम बात कर रहे थे इतिहास की और इतियास के अंतरगत हमने कापी कुछ पढ़ लिया था और उसी कड़ी को आज आगे बढ़ाते ही प्यरसातिय हो और दोड़ तोड़ा सा सभिछली बैकर रिवाइज करते हैं तो अपनलऄ को नियुक्या और को पिसकी जिए हो की और टो're संधूसु समचर करते हैं और को तहरे सिंदु毘ाटि संभेता का भात करते हैं नहीं तहीं कի स्मॉच कि पर बारे में हम जानकारी प्राप्ट कर चुके थे देखियो राजस्टान के हनुमान गड़ जिले में इस्तित है कहां पर ईस्तित की न मग场 कि किनारे खुंप गगार नेदी की किनारे एक सब्बेता विक्षित होती है जिसे हम किसके नाम से जानते हैं जिसे हम जानते हैं कौन से सब्बेता के नाम से काली बंगा सब्बेता के नाम से जानते हैं काली बंगा का सब्द का अर्थ होता है पंजाबी भासा का या सिंदी भासा का सब्द है इस सब्द का अर्थ होता ह है काली चूडिया क्या होता है ऑई काली चूडीय इसकी सम्हाला लंदंड गोंस ने निसमांगी में ती। brothers इसका उत्हचन का कारे अद्वीलाल विकेस्वार के द्रवाया गया और ये कब कर वाया गया 1961 में करवाया गया और बात करें दो दोस्तों कि दोवेक्टि और मिलते हैं यहां पर उनिसुन सुनस्थर में और इसके द्वारा M.D करे और जग्पती जूसी इनके द्वारा भी इसका उत्खननन करवाया गया था यह इसकी समय चाहिकिते यह साथी माने होना जाता है चांबृ का राजदाने का जाता है- तीसरी कहा जाता है क्या का जाता है- और कि यहां से नगर की जान्कारे मिलती है कि और बात करें तो प्रकार से है कि सारी जानकारे हमने प्राप्त कर ली ती पृष्छ In जालप्दिती के आदार पर इसकी सड़के इनकी सब्सक्राइब को क्या जाता यहां पर और उमिलियों वाधि यकबरे मिले यहां से और देखिए यहां से हलकी साखती हैं कर दो ओर गयों कापास के साखती मिले जुते हुए खेतों के साक्स मिले परकोटे के बार्द इस अर्टा यह सब में जी जूते हुए प्रकोटे की जानकारी हमें प्राप्त व gatmas से 7 अगनी हवन के साक्से मिले हैं यहां प्रति तीशरे घर से गोल कुवे के साक्से मले है जूते भी खितों के प्रमाड मिले है नास्ते हुए ryla promise परक्षी मरन मूरती मिली है उंट की जानकारी हमें देता है लाल मूरतिमार्ण मिले हैं जिस और सपैद और काले रंग से क्या किया गया भी चित्रांगं और बात करें यहां पर जो मकान थे वो कच्ची हिटो के बने हुए थे मचान की नालिया पपकी बनी हुए थी भू कि सड़ की नालिया पके बनी हुई थी यहां से मिलती है अलंक्रित एको के फर्स मिले हैं परस यहां पर क्या लगाए गई ती भुवटरी इसका माना जाता है वो किससे हुआ रिख गईती परक्रटिक आपदासस इसका पतन हुआ ता कौन सब्यता का कली बंगा सब्धीता का लेकिन के आर फीक क्नेडिया कहते हैं आट है वो पतन है संक्रामक रोग immense अर्त चे संक्रामक रोग के कारण वहाँ यहाँ पर पर बीमारी पहले के करने की सब्वेक्राइब समाब यह कहने वाले कंछी हम एक face बात करें अब आज देखते हम फ्यर मेरे दोस्तों नेक्स अब दोस्तों नेक्स अब बात करें आफ़ ब्यम्विय के बारे मुखत करें तहां बनावने है यह खोज की जाती यो यह रविंद्र सिंग्व इसके खोज की बात करें इसकी खोज की बात करें इसकी खोज की बात करें तो यह राविंद्र शीНग के qui damn खोज की खोज की जाती है रविंद्र सिंग रविंद्र शींग विष्ट के द्वारा रविंद्र शींग विष्ट के द्वारा की जाती है किसके द्वारा की जाते हैं रविंद्र शींग विष्ट के द्वारा इसके खोज करती जाती है कौन्से सब्वेता के बनावली सब्व बमवल्स तरह है हरियाना और हरियाना का कौण सा इस्तल है पतेहाबाद पते बाद हरियाना में यह साइट इस्तित कौन सी साइटें यहां प्रनदी की currency बात करें पहरास आतीं। यह प्राचिन कौन सी प्राचिन सरस्वती कौन सी प्राचिन सरस्वती नदी की किनारे हैं कौन सी नदी की किनारे हैं प्राचिन सरस्वती नदी के किनारे यह सब्वेता विक्षित है कौन सी बनावली सब्वेता अब आपको पता है कि जहां से जो है पतेहाबाद में इस्तित के द्वारा और और जानकारी प्राप्ट करें यहां से जो की उत्तम किस्म की जानकारी मिलती है यह द्यान लखना आपको यह ऐसा इसंतल है जहां से जो की उत्तम किस्मी की जानकारी हमें देखने को मिलती है को जानकारी मिलती है त denek यहां से जो की उत्तम किश्म की जानकारी मिलती है जो की उत्तम किश्म की जानकारी मिलती है यह कहां से मिलती है जो की उत्तम किश्म की जानकारी कौन से सब्देटा से मिलती है यहां से क्या प्राप्त होता है यहां से तिल तिल के धेर प्राप्त हुए हैं तिल के धेर प्राप्त हुए हैं अर्थार्थ तिल के धेरों के साक्षे भी हमें प्राप्त होते हैं ठीक है जहां से तिल यानि तिली आप जिससे तेल निकाला जाता है किससे तेल निकाला जाता है भी तिल के धेर यहां से प्राप्त होते हैं सीं सबिता से बनावली सबिता से तिल के धेर वी प्रह्त今े पूचा जाए मुझा जाए कि तील के धेरों के साक्षे नहीं भी यहां से मिलती हैं और बात करें निद्धीर के, साथ मिले। इसके सर्सों के धेर के साक्षे भी मिले हैं काहां से मिले यह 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 भी हमें काहां से मिलते हैं बनावली सब्वेता से मिलते हैं तामबे के बनाग्र क्या मिले हैं यहां से तामबे के बनाग्र क्या मिले हैं पाणाग्र तामबे के यहांसे तामबे के पानाग्र मिले हैं यानि कि तीर है तीर का जो तीर दनुस्त बान हुआ करता था उसका यह वाला इस्सा कौन सा वाला वही यह आगे वाला इस्सा यहां से हमें प्राप्त होता है कहां से प्राप्त होता है यह वाला इस्सा जो है यह बनागर यह वाला इस्सा कौन सा वाला इस्सा यह वाला इस्सा यह वाला है इस्सा हमें प्राप्त होता है तीर का ज्वत्त हुए हैं यह देखने को मिलते हैं यह सारह जांकार यह ए यह भी यह से मिलती है остав दोम या मरणिवान्द मिले एक सब्सक्राप्त होए मृट्टी ऐक मिले भी मिले हो इस प्राप्त होर टे शचांब बांड्र वह शाय बप सब्सक्राप्त होते हैं म्र्द्भांड का मतलब होते हैं यह मिट्टी के बरतन मिले यहां से यह बरतन प्राप्त हुए या बरतनों के शाक्षे राप्त कोई है यह जानकारी हमें कौन से सब्वेता देती है बनावली सब्वेता से यह सारी जानकारी हमें प्राप्त होती है और बात करें तो यहां से मर्ण मूर्ति के साक्षे मिले हैं मात्र देवी यहां से क्या मात्री देवी के मात्र देवी की मुर्ण मूर्ती प्राप्त कुई है? मात्री देवी की मुर्ण मूर्ती हमें का से प्राप्त होती यह यहां से प्राप्त को सक्ष्य नाली के साक्षित नहीं होते यह जरूर रखना है करा से मात्रदेवी की मरनमूर्टी प्राफ्ट हुए और इसके रवी Heights और देखी गावाँ बनावली-स बिता कहां तो यह हर याना के मत्याबाद से जह मिलती है और इसकी जो खोज की गेटि या रविंद चंद्र विष्ट के द्वारा की गई थी और कब की गई थी 1903 में प्राचिन सरस्वति किनारे के नदी के किनारे प्रुविक्षी तो यह जो की उत्तम किस्म के साक्स मिलें तिल के डहर मिलें तामा के बानाग्र या अगहे बानाग्र मिलें यानि यह सब्बेता से जानकारी प्राप्त होती है मात्र देवी की ब्रणमूर्थी के प्राप्त होती है प्राप्त होती है तो बनावली सभाटा को समझ में आ गई है इसके बाद बात करें जहां पर्दोस्री सभीता के हम बात करने जा रहे है दोस्तों और दूसरी सभीता कौनची सुर्पोटड़ा कौन सा पैर दोस्तों सुर्पोटड़ा सब्वेता की बात करने अच्छ सब्वेता जो लेते हम सुर्पोटड़ा कौन सी सुर कोटड़ा कौन सी सब्वेता भई सुर कोटड़ा शब्वेता कौन सी सब्वेता या सुर कोटड़ा इस्थल की बात करते हैं कौन सी सब्वेता का यह सिंदुगाटी सब्वेता का एक इस्थल माना जाता है सुर कोटड़ा इस्थल ठीके सुर कोटड़ा जो इस्थल है प सबसे बात करते हैं इसकी बात करें तो सूर कोटला जो इस्तल्वाना जाता है यह किस प्रकार का इस्तल्वाना जाता है अर्था आर्थ इसकी खोज जो की गई थी वह जगपती जोसी द्वारा की गई तो किसकी द्वारा सबसे यहां पर बात करने जा रहे हैं इसकी खोज की इसकी खोज जो की गई वही इसकी खोज की गई जग पती जग पती जोशी के द्वारा की गई किसके द्वारा जग पती जोशी के द्वारा इसकी खोज की गई तुर कोटला इस्तल की कोज किसके द्वारा की गई जग पती जोशी के द्वारा की गई जहां से सुर कोटला से कि कि अर्थार्च यह का पड़ता गुज्रात का यह से का इंदщet का के रम में पड़ता है और Green तुर्कोटला इस्तल गुजरात के कच्च के रण में इस्तित है इसकी खोज किस ने की जगपती जोशी के द्वारा इसकी खोज की जाती है कौन से इस्तल की इस तुर्कोटला इस्तल की यहां से हमें क्या जानकारी मिलती है अब ध्यान देना है आप यहां से हमें जो जानकारी मिलती है पर दोस्तों यहां से घोड़े के साक्षे मिलते हैं किसके साक्षे मिलते हैं घोड़े के साक्षे मिलते हैं घोड़े घोड़े के साक्षे प्राप्त होते हैं ठीक है यह द्यान रखना है हमें गोड़े के प्रतम साक्षे प्राप्त होते हैं इस स्थल से और देखिएगा गोड़े के साक्षे सुर्पोड़ा से मिले हैं और यह ऐसा स्थल है जिसमें कहा जाता है कि यहां पर सिंदु घाटी सब्वेता के पतन के साक्षे भी मिले हैं, इसके यहाँ पर सिंदु घाटी साक्षे पतन या विनास के साक्षे भी मिले हैं, इसके सिंदु सब्वेता के यहाँ से हमें क्या मिला है, सिंदु सब्वेता के पतन या विनास के शाक्षे प्राप्त हुए है, प्राप्त यह जानकारह मिलती है सिंदु गांटी सब्बेता के पतन या विरनास के साक्षे हमें कांस मिलती है सुर्कोटरा कहां पर पड़ता है आप गुजरात की एक शायट मानी जाती या गुजरात का एक श्स्तल मानने जाते है ठीक है और देखिए कई दोस्तों यहां से घोडी के इस्तिया में मिली है इसके साक्षे मिले है इसके साने मिले है गोडी के इस्तिया की अस्तियां मिली हैं हमें अस्तियां त्राप्त हुई है कि यहां से और क्या मिला है तराजू के दो पलडे मिले हैं क्या मिले वही तराजू की दो पलडे मिले हैं अर्थात ये नाप तोल किया करते थे क्या करते थे इस सब्वेता की लोग माप तोल से परीचित थे अर्थात कोई भी वस्तू को किसी भी प्रकार की वस्तू को माप तोल करके क्या किया करते थे ये काम में लिया करते थे अर्थार्थ इस इस्तल से में क्या-क्या जानकारी मिलती है गोड़े के साथ से मिलते हैं और इस सब्वेता से पतन के साथ से यहीं से कहां पर इस्तल गुजरात के कच्छ के रण में पढ़ता है कौन से रण में पढ़ता है आप से गुजरात के कच्छ के रण में ये इस्तल पढ़ता है समझ में आ गया पहरसातियों अब बात करने जा रहे हैं कौन से इस्तल की अब नेक्स जो इस्तल है पहरे दोस्तों हम बात doughla Vira शबफेटा और नहर्थ आसों देख़े क्या कहिार्य मिलती दोला वी रहों शामिनय यह यह एक मुख्षी इस्तल बाना जाता है कहां का मना जाता है यह विश यह किस के रूप में वा ठाझा करता था इसके रूप में पहरता था इस días सुन्दर नगर और था बहुत सुन्दर रखत दोला वीरा का मतलब है इस सब्द का अर्थ लिया जाए इस सब्द का अर्थ लिकाला जाए तो इस सब्द का जो अर्थ होता है प्यारे दोस्तों इस सब्द का अर्थ होता है शुंदर नगर क्या होता है वही इंदर नगर इस सब्द का अर्थ क्या होत अज़ानगर यह बहुत अच्छा एक गाओं के रूप में वशा हुआ या ऑऄ माने जाती है और कहा जाता है के गुजरCal के बच्छाओं रेहे थल मिलती है अर्छे फटल झाँ फटल दे अल्झ डशाओं करो अधोय आजसपास है को नो यह इस्तल कहां पर पढ़ता था यह गुजरात में कहां पर गुजरात में और गुजरात के कौन सा इस्तल भचाओं भचाओं तरसिल में पढ़ता था गुजरात के व्याउन तरसिल में पढ़ताता यह कहां पर पढ़ता है गुजरात की व्याउन तरसिल में यह इस्तल पढ़ता और झाता है कि मोर्ष deixar 111 में क अब दोजार 112 प्राक। 211 में यहां पर क्या आता है प्याहर दोस्तो एक स्तल खतम हो जाता है और यह हो जा गया जो स्तल है यह जगपती जोसी द्वारा घूजा गया स्तल पूरी तरह से यह जो स्टास बहुद्र 00 Bir बाढ़ आ जाने के कारण या भुकम्प आ जाने के कारण बैं 211 में हुकंप आ जाने की कारण या फिर बाण आ जाने की कारण जाने की फिल्जन कारण यह स्तल यह इस्तल पून रूप से पून रूप से शमाप्त हो जाता है शमाप्त हो जाता है या खत्म हो जाता है वो गया ठीक है पैर दोस्तों अर्थार्थ यहां पर वर्स 2001 में यहां पर कौन से इस्तल पर धूला विरा बहुत सुन्दर नगर उमवाना जाता है पैर दोस्तों यही और यहां से हमें एक Stadium की जानकारी मिलती है क्या मिलती है? यहां से धोला वीरा से धोला वीरा से हमें स्टेडियम की जानकारी मिलती है कौन से स्टेडियम क्रिकेट के स्टेडियम की जानकारी मिलती है क्या धोला वीरा से कहां से धोला वीरा से हमें क्रिकेट के स्टेडियम की जानकारी मिलती कहां से पहर दोस्तों दोला वीरा और धोल वीरास से हमें क्रिकेट के स्टेडियम की जानकारी मिलती है, ठीक है? कि मिलती है, कहां से प्राप्त होती है, क्रिकेट के स्टेडियम की जानकारी हमें धोला, वीरा नामकिस्तान से प्राप्त होती है, जो कहां है ये गुजरात में हैं, इसके जानकारी मिलती है, जहां से हमें और क्या जानकारी मिलती है, यहां से कादत है, एक पट्ट पर लिखी गई है जिसे क्या नाम दिया गया शूचना पट एक शूचना पट प्राप्त हुआ है यहां से एक शूचना एक तूचना तूचना पट प्राप्त हुआ है जिस पर जिस पर इंदू लिपी लिखी हुई है या कि क्या लिखी वही वही तेंदाव लिपी लिखी गई यह लिखी है ठीक है एक शिंद्व सुब्यता का एक शूचना प्राप्त होता है अर्थात यहां से क्रिकेट के क्रिकेट का स्टी अर्थात हम बात करें यहां पर तीन इस्टम खड़े कर देंगे और यहां पर यह तीन इस्टम लगे हुए है इदर भी हमें इन इस्टम खड़े कर देंगे यहांपर पर के पास एक शूचना पट्ट में इसे प्राप्त हुआ है हमें घुजात से दूला वीराणामकिस्तान इसी तो इस सूचना पट की बात करें तो कि पर क्या लिखा हुआ था कुछ लिखा हुआ था रिखा हुआ था और कुछ क्या लिखा हुआ था देखीगा यहां पर यह सूचना पट तो तो डूड़े कि इस सूचना पट्ट तरीकी का बना हुआ था यह यह पूर लगा पट्ट पे यह यहां पर सूचना पट्ट क्या है लगा हुआ था इस सूचना पट्ट पर बात करें यहां सूचना पट्ट पर क्या कुछ लिखा हुआ था पहले दोस्तों क्या लिखा हुआ था यह तो अभी तक हमें भी पता नहीं चल पाया कि क्या लिखा हुआ है कि को पता नहीं है क्या लिखा हुआ है कि कोई किसी को अभी है यहां पर इंदव लिपि लिखी भई है ठिके हैं लोफ census व्म कुर से लेखन अंगेर कि इससे त़ल्ब से से बोल लुपि लिकीती औरत इंदम कुछ झे दृख एपकर शूच लापकर का है यह क्या है और यह में कहां से प्राप्त होता है शूचना पट हमें कहां से प्राप्त होता है यह आपका शूचना पट कौन सा है तूचना पट और यह हमें कहां से game खेलते होंगे Qirecket के समांने समान हुआ करता था इसका कारण समांने क्रिकेट संभाट वा करता था दुद लगा होता तो यह इस ना पते जानकारे मिलती पूरे सिरिकेट के स्टेडियम के जानकारी मिलती है और दर्स है को क देखने के लिए यहां पर धिश्या घिद्पार है को खसके के द्वारा जगपती जोसी के द्वारा एक सुन्दर नगर था बचाओं तरसिल में कहां पर गुजरात के बचाओं तरसिल में पड़ता है इसके इसका अंतिम संस्कार की ग्राहत क्या यह खतम हो चुका है यानि कि संबुद्र तर्टप के बास इस्तित होने के कारण पर दोस आजाने के कारण यह नामकिस्तान से पराप्त होती है और बात कर लेते हैं जहां से क्या जानकारी मिलती है उत्ख नना रेस्ट ने करवाया ता किसने करवाया दो ये थोड़ी ठीजन रखले करें है उत्खनन के बात करें तो आर्य स्विष्ट यां पर उत्खनन उत्खनन की जानकारी प्राप्त होती इत्जाब पिर तेर है आस सुचनं ने आरेस विष्ट ने इसका उत्खनन करवाया थी यह द्यान रख लेना अब एक और सबसे महत्वपूर्ण जो जानकारी पहरत गोश्ट तो यहां पर भी नगर था त्या था नगर था और नगर की जानकारीय में प्राप्त होती है कहां से प्राप्त होती है इस धुला वीरा से यह दोला वीरा में जो सबसे महत्वपूर्ण जानकर क्या वो जानकर यह है कि यहां का नगर कौन का नगर जहां का एक मात्र यह इस्तलता चलि आगे लेते हैं तो कि यह एक मातर-इस्तल्था क्मорот दोला-विरा कि बात करें खुछत भूला-विरा कि बात करें सतल्थ्द ढूला-विरा और धूला-विरा एक मात्र-इस्तल्था वह हां से हम्हें नगर पींव गो जो नगर नियोजन था यहां का क्या प्यार दोस्तों नगर नियोजन यहां का नगर नियोजन धुला वीरा का नगर नियोजन नियोजन या नगर जो था वो तीन भागों में बटा हुआ था यहां का नगर तीन भागों में बटा हुआ था यहां का नगर तीन भागों में सब्पर राप्त करते हैं यह मात रिष्थल माना जाता जहां का नगर बागों में बटा वातकुन सब्सक्राइब से लाट दूसरी बात करें मद्यमा डीला Suzanne कौन सा मद्यमाठी एक दूर्ग टिला रर्प तल पर पर उसकी बात करें जो पूर्वे टिला ता या बात करें यहां जो यह दुर्ग टीला था जहां पर रहा करता था प्रशासनिक वर्ग यहां पर निवास कुन करता था प्रशासनिक प्रशासनिक वर्ग निवास करता था वर्ग निवास करता था क्या करता था निवास करता था निवास करता था था प्रशासनिक वर्ग निवास करता था यहा वर्ग निवास करता था या निवास करता था यहां पर वर्पारिक वर्ग निवास करता था यहां पर सामाने जनता निवास करती थी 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 सामाने जनता निव हैंसे इसे सिंदु घंटे सब्वेता का एक मात्र इस्तलता जो तीन भादो में 21 दूला वीरा जिसका नगर ंवाफोए तो यहां पर द्यान रखना है आपको क्या दियान रखना है यही द्यान रखना धोला वीर पहार दोस्तों दोला वी रहGr़ा कौन दोला वीरा दोला वीरा चिंदु सब्वेता का चिंदु सब्वेता का एक मात्र चिंदु सब्वेता का एक मात्र इस्थल इस्थल था चो जिसके जिसका नगर तीन भागों में बटा हुआ था कुण सा इस्थल था यह एक मात्र इस्थल वाना जाता है कौन सा दोला वीरा एक मात्र इस्थल वाना जाता है शिंदु सब्वेता का जिसका नगर नियोजन तीन भागों में विवाजित हुआ करता था कुण नगर नियोजन कौन कौन से है एक तो दुर्ग तीला जिसे करते हम एक मद्यमा तीला जिसे करते हम एक नगर तीला जिसे हम करते हैं और कहा जाता है कि यहां पर कौन कौन निवास करते थे इसमें प्रसासनिक वर्ग निवास करता था इसमें व्यापारिक वर्ग अिजास क्या करती थी कूंसे इस्तल में नगर टीले में सामवाने जंता निवास किया करते थी यह विसे इस दिहान रखना है आपको क्या ठोना वही यह से संपूर्ड यहां से पूरे यह जानकारी है यह देखी क्षुछ विरा अर्द्धोला विरा के बात करें गुज्रात में वचाओ नगर में ही पचाओ के पास इस्तित है जग्पती-घुशी ने की तही जग्पती-जोसी ने इसका उत्खनन जो करवाया था आरे स्विष्ट के द्वारा करवाया गया इसके द्वारा आरे स्विष्ट के द्वारा करवाया गया और जहां से हमें और क्या जानकारी भुकम्प के द्वारा यह खतम हो गया प्यारे दोस्तों इसकी लोकेशन क्या है सुन्दर इसका अर्थ नहीं चैल वह था किरकेट के समान एक कि लिकर अरह सकते यहां पर एतर से भाग रहップ रहे हैं लेकिन प्रकार का स्टेडियम की जानकारी मिलते हैं किसके जानकारी मिलती है यहां से भई हमें इस्ट्रेडियम की जानकारी हमें प्राप्त होती तो यह ध्यान रखना है तारे साथ यह मुख्यर उपसे क्रिकेट खेलने के इच्छा आपके दिल में हमेशा रखते होंगे आप और खेलते भी होंगे आसा करता है कि बड़िया लग रहा होगा आपको इटकेट का नाम लेकर ठोड़ा सा ध्यान दें यहां से जो जो जानकारिया राप्त हो रही है उसको शेर कीजिए प्यार दोस्तों लाइक कीजिए चेनल पर अगर नए हो तो सब्सक्राइब भी कीजिए और जहां तक हो सके ज माद्यम से बहुत ज़्यादा उठा सकते हैं तो जुड़े रही है डीजे सर क्लासिस के साथ और कहा जाता है कि यहां पर अलग अलग प्रकार के सभी सब्जेक्टों के तो अलग अच्छे अच्छे या व्यक्षान किया जा रहा है या पढ़ाया जा रहा है प्यार दोस्तो उनका आप लाव ले सकते हैं बहुत अच्छे से लाव ले सकते हैं और आपकी शफलता की इवारत एक अच्छे ढंग से लिख सकते हैं और अच्छे ढंग से लिखने के लिए आपको निशुलक बैच मिलारा मिल रहा है और इसी प्रकार से आपको प्राप्त है प्यारे दोस यह कर सकते हैं लेकिन ज्यादा तो नहीं इस वर चाहिए कि आपको बहुत जल्दी सपलता मिले तो उसके लिए थोड़ा सा जुड़े रहे तो बढ़ते रहे और देखिएगा क्या जानकारी मिलती है देखिएगा सबसे पहले का जाता है कि यह तीन भागों में बटा हुआ थ रहे श्धान की जानकारी मिल भी इसके बाद देखिएगा यह सारी जानकारी हमें से प्राप्त हो जाती है आप बात करते हैं वही हुटी और कुछ समयता वह उनकी के जिकरत कर लेते हैं अब इसके पश्चात हम बात करते हैं तो कौनसी राखी गड़ी कौनसी पैरदोस्तों राखी गड़ी सब्वेता राखी गड़ी एक सिस्तल है यहां इसकी जानकारी हम प्राप्त करने जा रहा है हैं राखी गड़ी के बात करें तो यह जदा इसकी खोज की गई डक्टर रफीक मुगल की द्वारा की गई कि खोज की बात करें इसकी खोज डक्टर रफीक मुगल के द्वारा की गई डॉक्टर रफीक मुगल के द्वारा इसकी खोज की जाती है कौन से सब्वेता की खोज की जाती है इस राखी गड़ी सब्वेता की खोज की जाती है यह कहां इस्तित्मानी जाती है यह हर्याना में कहां पर है वही हर्याना में इसका जो लो कि यह र्याना राज्जे में इस तिट्सभेता मानी जाती है कौन सी जबयता राखी गड़ी व्मीते यह कहां प्र मानी जाती हान अनों में इसकी जानकारी प्राफ तो यह कि के द्वारा रफिक मुगल की द्वारा और बात करें इस का उत्कनन जो करवाया कै Our अम्रेंद्र नाथ या अमर नाथ की द्वारा किया गया किसके द्वारा किसके द्वारा करवाया गया भी अमर नाथ की द्वारा या अमरेंद्र नाथ की द्वारा किसके द्वारा इसका उत्खननन उत्खनन उत्खनन जो करवाया गया प्यार दोस्तों अमरेंद्र अमरेंद्र नात की द्वारा इसका उत्खननन करवाया जाता है इसका उत्खनन करवाया जाता है राखी गड़ी नामक सब्वेथा का रफिक मूगल कहते हैं कि यह राखी गड़ी अर्थार्थ यहां पर जो है इसकी जानकारी जो दी और का जाता है यहां से लगू मुद्रा अप्राप्त हुई है क्या प्राप्त हुए यहां से ज्यादा तो वे से कुछ जानकार यहां प्राप्त नहीं होती लेकिन फिर भी छोटी मोटी जानके हैं यहां से लगू मुद्रा प्राप्त हुए लगू मुद्रा प्राप्त हुए लगू मुद्रा पर किस पर लगू मुद्रा पर लगू मु यह प्रात्त है चित्र पॉण हम्हें कहाँ प्राप्ट होती है राखीगड़ी क्योंस हो जाएगा भी रोपड कौुंसा पर पढ़ता है पर दोस्तों यह पंजाब में पढ़ता है आपका रोपड जो है यह पंजाब में पढ़ता है और रोपड पंजाब में कहा जाता है अधियां रखना है यह कहां पर पढ़ेगा यह इस तर्फ पंजाब में ठीक है भी रोपड कहां पर पढ़ेगा पंजाब में कहां पर है यह रोपड जो है आपका पंजाब में पढ़ेगा पंजाब में अब इससे भी कोई विसेस जानकारिय तो प्राफ्ट नहीं होती लेकिन सोतंतरता के बाद खोजा गया यह प्रतम इस्तलमाना जाता है सोतंतता के बाद खोजा गया यह प्रतम इस्तलमाना जाता है और इसी के बात करें तो बीवी लाल के द्वारा इसकी खोज की गई थी कब 1950 में कब की गई थी इसकी खोज की बात करें चलिए भवी खोज की बात कर लेते हैं 1950 में कब प्यारे दोस्तों 1950 में ब्रजबासी लाल द्वारा किसके द्वारा ब्रजबासी लाल द्वारा इसकी खोज की गई थी तीक है या इसी को करते हैं अपना बीवी लाल क्या करते हैं बीवी लाल क्या करते हैं ब्रजबासी लाल के द्वारा इसकी खोज की गई यह भारत की स्वत सोतंत्र भारत में हो जा गया शोतंत्र भारत में हो जा गया प्रतम इस्थल माना जाता है प्रतम इस्थल वहीं तो जादातर भारत में पकिस्तान कि यह संद्धु गाटी संद्धु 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 संदीब और था की सौतंत्र में हो जागया प्रतम इस्तल माना जाता है जो उत्खनान करवाया जाता है उत्खनन का का रहे उत्खनन जो करवाया गया पैर दोस्तों ये यग्यदत सर्मा की द्वारा किसके द्वारा यग्यदत करवाया गया यक्सिए इस इस मैना जाता है ये प्राशन कई बंबार पूछा जाख को माना जाता है तो फोल ये प्रतम इसतल माना जाता है या backpack की शोतंतरता के के बाद हो जा गया प्रतम इस्थलता है यहां से विशेस कर कोई जानकारी विशेस कर नहीं मिलती है वैसे तो पहरे दोस्तों क्या क्या जानकारी मिली है मानव के साथ कुट्टे के शवाधान मिलें यह जरू ध्यान रख लेना क्या मिलें यहां से जानकारी जो मिलती है मानव के शाथ कुट्टे को दफनाने के दफनाने के शाक्षे मिले हैं, अर्थात मानव के शाथ कुट्ट्यों को दफनाने के शाक्षे मिले हैं, अर्थात मानव के शाथ कुट्ट्यों को दफनाने के शाक्षे, अर्थात कुट्टा बुरही वफादार जानवर होता है, और रहा होगा तो उसको किसके साथ दफना दिया गया अपने मालिक के साथ ही दफना दिया गया ठीक है यह जो इस्तल है यह किसकी जानकारी मिलती है मानव के साथ कुत्ते के को सी नदी के टट पर रहे कोंगों सिसवदाई चाहना नंदी हमें जानकारि से मिलती है एक बार पुनार इसको थोड़ा सा देख लेते कहां से आज देखा था पैर दोस्तों तो ये सुर कोटडा के बाद है को में देखा था बैनावलिसे आज का चिक्र किया था हमने बढवली सब्देता बनावली सब्देता काहसे प्राप्तainके यड़ो उत्व राचिन नदी की किनारे विक्सित होती है जो कि साथ बात करें सब्भेता से गुजरात के कच्च के रन से प्राफ्ट होती है सिंदु सब्वीता के निवास या पतन के साक्षिक निक्सरारे से प्रस्टिस क्या है जाता जाता है क्या Soc भोडे की अश्टिस की पूछा गया है और यह वी इंपोर्टेंट लगा नेना है ठीक है आगे बात करेते हैं ता राजू के दो पलड़े यहां से प्राप्त होते हैं जो संगुद्र तपर फिक से तुवा था लेकिन कहा जाता है कि यह गाउं के रूप में रूप में करता था लेकिन वर्स इसका अर्थ होता है सब सपले तो सुन्दर नगर इसकी खोज जगपती जोशी ने गवाया कि उतकनन आरेस विष्ट के द्वारा किया गया दोला विराहत से हमें क्रिकेट के इस्टेडियम की जानकारी मिलती है यहां पर एक सूचना पट मिला है हमें क्या मिला है एक शूचना पत मिला है जिस से अमने जिस सेंदोह लिकी लिखी हुई थी किस परकार से देखने को मिलता है यह जानकारी हमें प्राप्त होती है क्या कितने भागों में बट अधान नगर किते वह में बटा हुआ था था तीन भागों में बटा हुआ था कौन कौन से दूर्ग टीला मधिमा तेला और नगर्टीला ये प्रशाशनिक वर्ग व्यापारिक वर्ग और स्वामने जनता निवास किया करती तो अदो जगे की जानकारी मिलती है लेकिन यहां पर जो नगर्ता वो तीन भागों वटा वह था यह एक मात्र इस्तल माना जाता है राथि गड़ी हर्याना में प्राप्ट हुआ है यहां पर लगु मुद्रा से मात्र देवी का चित्र प्राप्त हुआ है और रोपड सब्वेता जो सोतंत्र भारत में को जा गया प्रतम इस्तल माना जाता है यह पंजाब में इस्तित है कहां पर है इसकी खोज कब की गई थी वही इसकी खोज ब्रजबासि लाल या बीवी ला के द्वारा कब करवाए गई थी 1950 में की गई थी इसका उत्कनन यगेदत सर्मा के द्वारा करवाए दिया गया शोतंत्र भारत का खुजा गया प्रतम इस्तल मानल के साथ कुट्ट्य को दपनाने के साक्से में यहां से मिलते हैं कौन से सब्वेता से पैर दोस्तों इस सब् पर नाप्त होते हैं फिर मिलते हैं Next Class में तो चैनल पर बने रहिए और रोजाना अपडेट के साथ हमारे साथ जुड़े रहे पैर दोस्तों मिलते हैं Next Day Next Class Next और नए जुनन के साथ मिलते हैं आग के लिए इतना ही कापी बहुत द्य क्योंद्पा दन्यवाद नमस्कार